सभापति महोदय, मैं आपकी अनुमति से प्रस्ताव करता हूं कि राजस्थान अभियोक्ता संरक्षण विधेयक दो हज़ार तेईस को संशोधित रूप में पारित किया जाए।
प्रश्न ये कि राजस्थान अधिवक्ता संरक्षण विधेयक दो हज़ार तेईस को संशोधित रूप में पारित किया जाए। जो पक्ष में वहां कहें, हाँ। जो विपक्ष में वो ना कहें। हाँ पक्ष जीता, हाँ पक्ष जीता। राजस्थान अधिवक्ता संरक्षण विधेयक दो हज़ार तेईस को संशोधित रूप में पारित किया गया।
हेलो एंड नमस्कार एवरीवन। तो एक बहुत अच्छी खुशखबरी आप लोगों को दे देता हूं कि जो भी आप लॉ के फील्ड के एस्पिरेंट हो, जो भविष्य के अंदर वकालत के फील्ड से जुड़ने वाले हैं या फिर वकालत जिस बेंच के सामने करने वाले हैं उस बेंच के अंदर जुड़ने वाले हैं, तो राजस्थान के अंदर राजस्थान भारत का पहला ऐसा स्टेट बनने जा रहा है जिसने advocate protection bill को लागू कर लिया है। कुछ ही दिन पहले एक अनहोनी ऐसी घटना हुई थी जहां पर वकील को सरेआम जो है चाकू घोंट कर मार दिया गया था और इस तरीके का अपने आप में यहाँ की राजस्थान की जो एसोसिएशन है उनमें बहुत बड़े लेवल पे जो है इसका विरोध हुआ था। जो आपकी चाहे लॉयर्स एसोसिएशन के अध्यक्ष रवि भंसाली जी और उनके साथ समक्ष अधिवक्तागण हो या फिर एडवोकेट एसोसिएशन के अध्यक्ष रंजीत जी जोशी या उनके समस्त अधिवक्ता टीम हो, उन्होंने पूरे इतने समय से इतने दिनों से जो है हड़ताल कंटिन्यू रखी और रिजल्ट ये निकला है कि राजस्थान सरकार को मजबूर होकर advocate protection act bill pass करना पड़ा। इसके डिटेल वीडियो मैं आपके बीच में जरूर इस चैनल पर लेके आने वाला हूं, लेकिन उससे पहले आप कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कि क्या ये बिल एडवोकेट्स के लिए फेवरेबल है या नहीं है। हंड्रेड परसेंट फेवरेबल है, लेकिन आपकी खुशी का इजहार आप अपने शब्दों में जरूर कीजिएगा। Thank you. Hello and नमस्कार। अभी तक आप लोगों से दिल्ली, बीकानेर, जयपुर, जोधपुर, रायपुर और भी कई सारी जगहों पर जो है व्यक्तिगत पर्सनल मीटिंग हुई, गेट टुगेदर हुआ। उस गेट टुगेदर के अंदर एक चीज को मैंने ऑब्जर्व किया कि कहीं ना कहीं जब पर्सन टू पर्सन आपस में आई कांटेक्ट मिला के बातचीत करते हैं तो पढ़ाई के साथ साथ जो एक पर्सनैलिटी का डेवलपमेंट होना चाहिए वो ज्यादा फिजिबिलिटी के साथ में पॉसिबल होता है। इसी कॉन्सेप्ट को अपना मेन ऑब्जेक्टिव बनाकर आपके बीच में अपनी पूरी LINKING टीम के साथ मैं लॉन्च करने जा रहा हूं पहली बार, first time in history linking law का एक ऑफलाइन बैच। ध्यान से सुनना जो जो बातें मैं आपको बताने वाला हूं। देखो, आप लोग कानून को समझते हो, आप जज बनने का पूरा एफर्ट करते हो, लेकिन ध्यान रखना कि बाहर का जज बनने से पहले अंदर का जज बनना, अंदर का जुडिशियल ऑफिसर जन्म लेना बहुत जरूरी होता है और उसके लिए उसकी पर्सनैलिटी को डेवलप करना ये ओवर the night नहीं होगा, धीरे धीरे है जो होता है। इसीलिए लॉ की पढ़ाई के साथ साथ में, ध्यान से सुनिए, लॉ की पढ़ाई के साथ साथ में हम लोग क्या करने वाले हैं, मूट कोर्ट के रियल टाइम प्रैक्टिस करने वाले हैं, जहां पर court room drama drama create करके आप लोग क्या कर पाओगे, एक प्रैक्टिस का फील ले पाओगे, एक बेंच का अनुभव है जो ले पाओगे।
साथ ही साथ में लॉ की लाइब्रेरी बुक्स, जहां पर आप लोग क्या कर पाएंगे, अलग अलग लॉ बुक्स को जो है ऑब्जर्व करने वाले हैं। इतना ही नहीं, एक प्रैक्टिसिंग एडवोकेट आपके सामने आएगा और अपनी लाइफ के डिस्पोज केस जो उसने कोर्ट में डिस्पोज किए हैं और जो उसने कोर्ट में जीते हैं, उसका पूरा डॉक्यूमेंट्री फाइल जो है आपको बताने वाला है, ताकि अगर आपने किसी कारण से कोर्ट में प्रैक्टिस नहीं भी की है तो आप वहां पर वकालत की चीज को ऑब्जर्व कर सके। क्योंकि आपके आखिर आपको जज बन के जुडिशरी का जो पद संभालना किसके सामने है, वकीलों के सामने, इसलिए वकीलों को समझना बहुत जरूरी है। और वैसे भी कहा कहते हैं ना कि जुडिशरी की पढ़ाई इस शिद्दत के साथ करें कि जज ना भी बन पाए तो अच्छे वकील, अच्छे एडवोकेट जरूर है जो हम क्या करें, बने। इतना ही नहीं, एक और चीज, लाइव डिबेट। लाइव डिबेट का मतलब एक राउंड the table जो है एट टू नाइन कैंडिडेट जो है आपस में क्या करने वाले, लीगल टॉपिक पर डिबेट करने वाला है, जिससे उनके बोलने का प्रेजेंटेशन जो है ना वो खुलने वाला है। और इतना ही नहीं, क्लास के अंदर उनका लाइव टीचिंग टेस्ट भी होने वाला है। मतलब उन कैंडिडेट्स को स्पेसिफिकली भेजा जाएगा दूसरे एल एल बी कैंडिडेट के सामने किसी टॉपिक को समझाने के लिए, किसी टॉपिक को प्रेजेंट करने के लिए, ताकि उनके इंटरव्यू की जो तैयारी है वो साल भर साथ साथ चलती रहे। तो एक ट्वेल्व मंथ का, ध्यान से सुनिए, ट्वेल्व मंथ का कंप्लीट कॉम्प्रिहेंसिव चीज जो है इस ऑफलाइन सेगमेंट के अंदर होगा, जिसकी लाइव क्लासरूम रिकॉर्डिंग भी होने वाली है। इस थर्ड अप्रैल को, थर्ड अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री को मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं जयपुर के त्रिवेणी चौराहा, जो कि रिद्धि सिद्धि सर्कल के जस्ट पास में ही है। वहां पर उस बेसमेंट के अंदर जो है, उस बिल्डिंग के बेसमेंट के अंदर हम कंप्लीट प्रिपरेशन करने वाले हैं जुडिशरी की प्रैक्टिकल ओरिएंटेशन के साथ। अगर आप ऑफलाइन के इस बैच को ज्वाइन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको एक लिंक दे रखा है, उस लिंक को क्लिक कीजिए और आप जो Subscription ले रहे हैं उस Subscription को कंप्लीट कीजिए ताकि आप इस ऑफलाइन बैच को एक्सेस कर पाए। आपके पास ई एम आई का फैसिलिटी भी रहेगा। ई एम आई यानी कि आप क्या कर पाएंगे, अगर किसी कारण से आप एक साथ पे करने में सक्षम नहीं है तो यहाँ पर आपको ई एम आई का ऑप्शन भी मिल जाएगा, मंथली की चीज में डिवाइड करके चीजों को ऑब्जर्व कर सकते हैं। प्लस के जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए भी एडिशनल डिस्काउंट रहने वाला है। अगर उनका वैलिडिटी, जो पेंडिंग वैलिडिटी है Subscription का, वो अभी तक सिक्स मंथ से ज्यादा का है, तो सिक्स टू ट्वेल्व मंथ का अगर वैलिडिटी उनके पास ऑलरेडी पड़ा है तो उनको एडिशनल टेन परसेंट और जो है अमाउंट लेस हो जाएगा। और अगर ट्वेल्व मंथ से ज़्यादा का वैलिडिटी पड़ा है उनके पास में तो ट्वेंटी परसेंट अमाउंट लेस हो जाएगा। जो कैंडिडेट्स जल्दी इस चीज़ को ज्वाइन करने वाले हैं तो फर्स्ट फ्यू कैंडिडेट्स को जो अर्ली बर्ड के तहत जो है अनअकैडमी की तरफ से ट्वेंटी परसेंट ऑफ होगा LINKING Code यूज करने के बाद में। तो अब पूरी तैयार है मेरी टीम आप लोगों के सामने, और इतना आपसे प्रॉमिस करने वाला हूं कि कई रिटायर्ड I P S के साथ, कई रिटायर्ड डिस्ट्रिक्ट जज और हाईकोर्ट जजेस के साथ में मिलकर हम लोग क्या करेंगे, लॉ का एक नया नजरिया जो है उसको ऑब्जर्व करने वाले हैं, उनके एक्सपीरियंस से अपनी पढ़ाई को शानदार तैयार करने वाले हैं। तो इंतजार किस बात का, आइए और अपनी पर्सनैलिटी को एक जुडिशियल ऑफिसर के शेप में कन्वर्ट करते हैं। Let's crack judiciary.